फिरोस्पूर पुलिस ने गत दिनो रतन सिंग नाम के एक व्यक्ति को गाउं बेतिया के निकट गोली मार कर उससे डेड़ लाख रुपए चीन कर भागे आरोपी हर्बंस सिंग को गिरफतार कर लिया है इस संबंद में SPH केतन बालीराम पाटिल ने बताया कि उन्हें गत दिनो रतन सिंग ने शिकायत दर्श करवाई थी कि गाउं बेतिया के निकट उनसे डेड़ लाख की नकदी लूट ली गई थी जिसके बाद DSP की देखरेक में एक टीम का गठन किया गया था मामले की जाच करते हुए पुलिस ने इस मामले के आरोपी हरबंस सिंग को गिरफतार कर लिया है पुलिस ने आरोपी के कबजे से एक लाख 27 हजार रुपए और एक देसी पिस्तॉल वस्जंदा कार्तूस बरामत किये है फिलाल दोशी पर बनता मामला दर्शकर जाच शुरू कर दी गई है फिरोजपुर से हलचल के लिए मंजीत सिंग की रिपोर्ट इंडिया से एक रतन सींगर के बंदा है सत्तूवाला पिंड का उसने देड़ लाख उपे निखाले थे और अपने पिंड सत्तूवाला जा रहा था रास्किर में एक पिस्तूल से हमला किया और उससे देड़ लाख उपे लेके भागे फिरोश्वर पुलिस ने विदिन 24 आज में वो बंदा ट्रेस कर लिया और पैसे की भी रिकोरी कर लिये एक लाग से ताइस हजार रिकोर गिये उससे झाल से पो एक लिये विये बंदाओ से ताइस हार रिकोरी कर लिये हैं झाल झाल झाल